साथियों नमस्कार। सुबह सुबह को एक बच्चा देखिए ऐसी हालत में है। ये ब्लैक बंगाल का बच्चा है। एक दिन पहले ही इसका जन्म हुआ था। दो मेमने थे, दोनों बकरे ही थे। तो रात को तो ये ठीक था। और फिर मिड नाइट को जब हम देखने गए ना तो ये एकदम से ना इसका बॉडी हार्ड पड़ रहा है। यानी कि ये होल्ड नहीं कर पा रहा है अपने बॉडी को, खड़ा नहीं रह पा रहा है और गर्दन जो है ना ये टेढ़ा हो रखा है। तो मैंने टेम्परेचर टेस्ट चेक किया इसको तो इसको ठंडा लग गया है और करीब 92 डिग्री के आसपास, बारानवे डिग्री हो गया इसका बॉडी टेम्परेचर। तो ठंड में ना मेमने जो सबसे अधिक जो मरते हैं ना, बस इसी वजह से मरते हैं, ठंड लगने की वजह से ही मरते हैं, जो मेरे साथ एक हो चुका है। अभी तो ये इसका साँसें चल रही है, मैंने कुछ मेडिसिन अप्लाई किया है, लेकिन बचना लगभग लगभग ही नामुमकिन है, नहीं बच पाएगा ये बच्चा। ये ज़िंदगी से भी जंग लड़ ही रहा है, लेकिन लगता नहीं है कि ये बच पाएगा, क्योंकि टेम्परेचर बहुत कम हो चुका है। नाइन्टी टू ग्रुप बारानवे डिग्री टेम्परेचर हो गया है और जो हम करीब दस डिग्री घट गया है इसका बॉडी टेम्परेचर, जबकि इसके साथ जो इसका जो भाई था ना वो तो ठीक है। तो एक बहुत बड़ी समस्या होती है ठंड के दिनों में ना कि मेमने को कैसे सुरक्षित रखें। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये था ताकि आप लोग से ये गलती ना हो और आप इससे सीख ले सकें और अपने मेमने को मरने से बचा सकें, क्योंकि एक मेमना यदि मरता है तो बहुत नुकसान होता है। ये बकरा था हमारा ब्लैक बंगाल का भी छः सात हज़ार में बिक जाता है। देखिए कैसे अकड़ रहा है इसका बॉडी, ये होल्ड नहीं कर पा रहा है और ये बहुत टाइट हो गया है। ये देखिए ये बॉडी है ना, ये गर्दन इसका बहुत टाइट हो रखा है। देखिए कुछ मेडिसिन अप्लाई किए हैं लेकिन लग नहीं रहा है कि ये बच पाएगा। बड़ा ही बुरा लग रहा है। इससे सीख लेने की ज़रूरत है। जो होने का था वो तो हो चुका है, लेकिन जो मेमने आने वाले हैं या जो ठंड में फिर से अगले साल देखिए कैसे कांप रहा है ये। तो कुछ आप सब के साथ ऐसा ना हो, कुछ व्यवस्था इस तरह से कर लें, या तो चैम्बर बना के रखें जिसमें हीटर लगाएं, बल्ब लगाएं, कुछ भी लगाएं, लेकिन टेम्परेचर 25 डिग्री के आसपास, 25 डिग्री के आसपास मेंटेन करने का कुछ व्यवस्था ज़रूर करके रखें, अन्यथा आपके साथ भी यही होगा। कुछ मेमने तो सर्वाइव कर लेते हैं और लेकिन सारे नहीं कर पाते हैं। इसका एक और बच्चा था इसी के साथ में, तो वो तो ठीक है। अभी मेरे को टेंशन हो रहा है कि उसको भी अब बचा के रखना है किसी तरह से भी, क्योंकि ठंड अब तो लगभग लगभग ख़त्म हो रहा है धीरे धीरे, लेकिन फिर भी अभी है। अभी तो एक ही दिन का बच्चा है ये, ये मेमना बकरा था, देखते हैं। और ऐसे में बड़ा बुरा लगता है। अभी साँसें इसकी चल रही है लेकिन नहीं बच पाएगा ऐसा लग रहा है। बॉडी को गर्म किए थे थोड़ा सा हीट आग लगा के और थोड़ा दवाई वगैरह भी अप्लाई किए हैं। देखिए कुछ हो पाता है तो फिर आप सबों को अपडेट देंगे, लेकिन आप सबों को भी इससे सीखना चाहिए।
ताकि आप सब ये गलती ना करें। कुछ भी व्यवस्था करें, लेकिन मेमनों को खासकर और ठंड से बचाने का कुछ व्यवस्था ज़रूर करके रखें। यदि नवंबर, दिसंबर, जनवरी में यदि कोई मेमना जन्म लेता है तो उसको आप कैसे रखेंगे, ये व्यवस्था ज़रूर करें। अभी मैं बनाने वाला हूँ एक चैम्बर इस तरह का, ताकि उसमें टेम्परेचर 25 से प्लस डिग्री 25-26 डिग्री मेंटेन हो सके, ताकि वो सर्वाइव कर लेंगे। तो ऐसे अब चूँकि एक नुकसान तो मेरा हो चुका है ठंड की वजह से ही तो ये आगे नुकसान नहीं हो, इसको ध्यान में रखते हुए ये करना पड़ेगा। मैंने तो सीखा अपनी गलतियों से, लेकिन आप अपनी गलतियों से ना सीखें, आप मेरी गलतियों से सीखें, इसलिए ये वीडियो बना रहे हैं। तो यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, फिर आपको अपडेट देते हैं इसका क्या हाल चाल है।